Good morning friends, Agri Coaching India YouTube channel में आपका स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं UCC Uniform Civil Code यानी समान नागरिक संहिता के बारे में। हाल ही में ये चर्चा का विषय बना हुआ है क्योंकि उत्तराखंड सरकार ने विधानसभा में समान नागरिक संहिता UCC 2024 विधेयक पेश किया है। UCC 2024 विधेयक का उद्देश्य विशेष रूप से विवाह, तलाक और उत्तराधिकार के मामलों में व्यक्तिगत कानूनों को आधुनिक बनाना है। अब हम जानते हैं कि ये UCC है क्या, जो कि चर्चा में आजकल बना हुआ है। समान नागरिक संहिता यानी UCC धार्मिक या सामुदायिक संबद्धता से परे सभी नागरिकों के व्यक्तिगत मामलों पर मानवीकृत कानूनों का समर्थन करती है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 44 में इसका उल्लेख किया गया है। समान नागरिक संहिता का उद्देश्य राष्ट्रीय एकता, लैंगिक न्याय और धर्मनिरपेक्षता को बढ़ावा देना है। UCC के लिए संवैधानिक एवं कानूनी प्रावधान क्या-क्या हो सकते हैं, उन पर एक नजर डालते हैं। अनुच्छेद 44 राज्य को UCC को लागू करने के लिए प्रोत्साहित करता है, लेकिन यह राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों के अंतर्गत आता है। सुप्रीम कोर्ट ने राष्ट्रीय एकता और लैंगिक समानता के लिए UCC के महत्व पर जोर दिया है। अब हम बात कर लेते हैं कि यदि UCC यानी समान नागरिक संहिता यदि लागू होता है तो उसमें क्या-क्या चुनौतियां आ सकती हैं। विविध व्यक्तिगत कानून और परंपरागत प्रथाएं चुनौतियां उत्पन्न करती हैं। जो हमारे देश में विभिन्न धर्मों के आधार पर परंपराएं और प्रथाएं हैं, वो UCC के लिए चुनौतियां बन सकती हैं। इसके अलावा धार्मिक और अल्पसंख्यक समूहों का विरोध भी हो सकता है। राजनीतिक हिचकिचाहट, आम सहमति की कमी, कानूनों का प्रारूप तैयार करने और उन्हें सुसंगत बनाने में व्यवहारिक कठिनाइयां। जो भी हमारे देश में राजनीतिक पार्टियां हैं, कुछ पार्टियां इसका विरोध करेंगी जबकि कुछ पार्टियां इसके समर्थन में भी आएंगी। कई व्यक्तिगत कानून संहिताबद्ध नहीं हैं जो अस्पष्ट और विरोधाभासी स्रोतों पर आधारित हैं। समाज में संभावित सांप्रदायिक तनाव और संघर्ष हो सकते हैं। यदि पूरे भारत में Uniform Civil Code यदि लागू होता है तो उसमें सांप्रदायिक तनाव होने की संभावनाएं रहेंगी। अब हम जान लेते हैं कि यदि Uniform Civil Code यानी समान नागरिक संहिता यदि देश में लागू होगी तो उसके क्या-क्या लाभ हो सकते हैं। UCC यानी समान नागरिक संहिता राष्ट्रीय एकता को बढ़ावा देगी, लैंगिक न्याय सुनिश्चित करेगी और संवैधानिक मूल्यों को कायम रखेगी। इसके अलावा UCC वैधानिक प्रणाली को आसान बनाता है, परंपरागत प्रथाओं का आधुनिकीकरण करता है, साथ ही समानता को भी बढ़ावा देता है। यदि देश में UCC लागू होता है तो देश में सभी के लिए समान कानून हो जाएंगे। महिलाओं को पितृसत्तात्मक मानदंडों और भेदभावपूर्ण प्रथाओं को चुनौती देने के लिए सशक्त बनाता है। यदि भारत में UCC लागू होता है तो भेदभाव जो लड़का लड़की में होता है वो भेदभाव मिट जाएगा। इसके अलावा वैधानिक कार्रवाई में स्पष्टता और स्थिरता बढ़ती है। यदि भारत में Uniform Civil Code लागू होगा तो स्पष्टता और स्थिरता बढ़ जाएगी। इसके अलावा UCC बदलती सामाजिक वास्तविकताओं और लोगों की आकांक्षाओं को समायोजित करता है। भारत का गोवा एक ऐसा राज्य है जिसने UCC सबसे पहले लागू किया था और उसने गोवा नागरिक संहिता को बरकरार भी रखा है। हाल ही में उत्तराखंड ने भी UCC लागू किया है और वह भारत का दूसरा राज्य UCC लागू करने वाला बन गया है। हालांकि उत्तराखंड आजादी के बाद Uniform Civil Code यानी UCC लागू करने वाला पहला राज्य बनेगा, क्योंकि गोवा में अठारह सौ सड़सठ की पुर्तगाली नागरिक संहिता लागू है। तो ये थी कुछ जानकारी UCC के बारे में, जो कि आजकल बहुत चर्चा का विषय बना हुआ है।